पांच साल पहले नजीब को गायब किया गया वो कौन लोग से ये पूरा कैंपस जानता है उसी तरह से जैसे पांच जन्वरी को जब कैंपस पे अटैक हुआ एक राइट जैसा सिचुएशन पैदा किया गया वो कौन लोग थे वो सब लोग जानते है उसके बावजूद आज ये हालत है जैसा हेबा ने कहा कि पांच साल बाद भी हम लोग एक ही सवाल पूछ रहे है कि वेर इस नजीब सब लोग जानते हैं कि ABVP ने किस तरह से नजीब के अटैक किया किस तरह से उस पर एक फर्स्ट यर MSC स्टूड़न आप सोचीा आप मेंसे काफी लोग होगे जो FIRST TIME केंपस आए होगे लोकडाउन के बाद आपने जभी भी admission लिए होगे पहली बार आप कैंपस आ रहे है और आपको कैंपस में कोई मारता है और आपको गायब कर लीता है और उसके बाद बात वहाँ पे नहीं रुखती है, बात वहाँ से शुरू होती है, क्योंकि उसके बाद JNU का प्रशाशन पूरी तरह से लग जाता है, नजीब को या तो किसी तरह से mentally disabled या mentally unstable बताने में, या तो media houses लग जाते हैं, उसको एक terrorist बताने में, या एक violent person बताने में उसका खुद का roommate उसको बोलता है कि भाई उससे उसको threatened फिल हो रहता है, और यहां तक की JNUSU जो एक legitimacy hold करता है students के लिए, जहाँ पे सब लोग चुनाव लड़के जाते हैं, और आशा रखते हैं कि JNUSU सारा students का हित में बात करेगा, उसका President जो अभी Congress Party में है, वो President उस पहले जो वक्ता आके बोले हो, उसके बाद पांच साल बाद एक judicial process में जाने के बाद, judiciary, CBI, police, all of these people have failed Najeeb, they have failed Najeeb's mother and they have failed all of the students, JNUSU एक दिल्ली जो राजदानी को बोला जाता है, उसके बीचो बीच का campus है, उसमें से एक student गायव हो जाता है और आपको कोई परवाद नही 2016 में और एक घटना बनी थी, जन्वरी में रोहित वेमिला, जो HCU में student है, उनके साथ यही चीज हुआ, एबी वीपी ने उन पर अटाक किया, उनके खिलाफ reports admin को दिया, और administration ने उनको hostel से निकाल दिया, और उसके बाद रोहित वेमिला का सांस्तागत हत्या हुआ, ये बात बताना बार बार दोहराना ये जो सारे लोगों का रोल है, वो दोहराना इसलिए जरूरी है, क्योंकि ये campuses को माना जाता है, कि ये campuses बहुत progressive campuses, यहाँ revolutionary बाते हो, यहाँ देश को transform करने की बाते हो, लेकिन ये सारे meta narrative के पीछे जो छुपा हुआ है, वो है marginalized student के साथ, किस तरह कि रोजाना जातियां होती है, किस तरह से उनको दबाया जाता है, उनको campus के अंदर भी marginalized किया जाता है, उसके बारे में कोई बात नहीं करता है, तो ये इसलिए जरूरी है दोहराना, और ये सब दोहराने के बाद एक सावाल उखता है कि हम लोग क्या कर रहे हैं, जितना भी कि ये campus का खास करके marginalized तबके से आने वाला student है, चाहे वो Muslim समाद से है, चाहे SC, ST, OBC, जो भी marginalized समाद से है, वो students को आगे क्या करना है, हम सब के आपस में ideological मदबेद है, हम सब के आपस में differences है with regards to what we believe in, कोई constitution में मानता है, कोई नहीं मान रहा है, कोई इसलाम में मान रहा है, को बुद्धिजम में मान रहा है, कोई नहीं मान रहा है, लेकिन ये तमाम मदबेदों के बावजूद, जो हम लोग को एक shared organic solidarity देता है, वो है कि हम सब को, सब के ऊपर एक तरह का operation होता है, एक तरह का दबा होता है, and this is a basic minimum on which all of us can come together and we have done that. For the past several years, BAPSA, MSF, SIO, Fraternity have shown how a new kind of politics can be articulated, जहां marginalized student अपनी बात खुद आकर करेंगे, माने और कांचिराम साब एक बात बोला करते थे, और माने और कांचिराम साब का नाम भी ऐसा है कि campus पे left उनसे चिड़ता है, लेकिन वो एक बात बोला करते थे कि ये देश में अगर 85% लोग SC, ST, OBC, Minorities एक साथ जूड कर अगर राजनीती करे, पावर के लिए कंटेस्स करे, तो ऐसी कोई ताकत नहीं है जो हमको रोख सकती है, और इसकी मिसाल हमको और दूर जाकर देखने की ज़रूरत नहीं है, रोहित की मदर, रादिका अम्मा, फातिमा नफीस, नजीब की अम्म यह दोनों ने साथ आकर हमको एक रास्ता दिखाया है, कि किस तरह से सारे marginalized communities साथ में आकर इस तरह की परिस्तिती को चैलेंज कर सकते हैं, और अब वो सिर्फ रोहित की मा या नजीब की अम्मी नहीं रहे, they have become our leaders, and we have to follow their cue, and try to articulate a politics which is not the mainstream politics, यहाँ पे लोग सब आपके आपक कि इस तरह से राजनीती होती है, इस तरह से करांतीकारी बनते हो, इस तरह से revolutionary बनते हो, और बाहर जाके क्या होता है, वो हम सब पिछले कुछ दिनों से देख रहे हैं, इसलिए इस पूरे campus के तमाम student से मेरी एक ही गुजारिश है, कि आप समझ यह कि आपका solidarity किस से बन सकता है, और ऐसे कौन लोग है, जिनके साथ रहे कर, आप अपना politics articulate कर सकते हैं, और politics articulate करना बेहत जरूरी है, यह नहीं है कि हमको politics नहीं करना है, वस हिमने ठीक का, कि जब से यह social justice का politics इस campus पे आया है, लोगों को लगता है campus, यह political हो गया है, actually, the very politics that you are articulating today, is a threat not just to the ruling establishment outside, but also to the ruling establishment on the campus, इसी चीज को समझते हुए आप और हम, हर चीज में साथ हाए, तो वो सही रहेगा, इसका मतलब से यह नहीं है कि रोहित का मार्च में कुछ students हाए, नजीब का मार्च में कुछ students हाए, बट एवरी डेय और गानिक solidarity has to be developed, through our language, through the kind of programs that we do, through the kind of protests we hold, उस सब में अगर हम लोग एक दूसरे का ताकत बढ़ा है, आज हेबा बोल रहे है कि इतने सारे students देख रहा है, दिख रहा है यहाँ पे, उसका कारण एक ही है, कि हम लोग सब साथ में आके इस चीज को आगे लेकर बढ़ने की कोशिश कर रहे है, तो यही unity जो है एक और गानिक लेवल पे, not just on events and occasions, but on an everyday basis, if we are able to establish, then we can do something out of it, that's where I stop.